नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि अगर आपकी बाजू आपको लंबी बनानी हो और कपड़ा थोड़ा कम हो तो आप किस तरीके से बाजू की लेंथ बढ़ा सकते हो और थोड़ा सा डिज़ाइनर भी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने बाजू इस तरीके से रेडी की है। इसकी लेंथ थोड़ी कम थी तो मैंने इसमें अलग से कपड़ा जोड़ा है। दोनों साइड मैंने यहाँ पर वाइट पाइपिंग लगाई है और बहुत ही आसान तरीका है, आज मैं आपको ये सिखाऊंगी। तो यहाँ पर देखो मेरे पास बाजू है और कपड़े की लंबाई इतनी ही थी और अलग से मैंने इसमें कपड़ा लगाया है ताकि मैं इसकी लंबाई बढ़ा सकूँ। तो मुझे तीन इंच रेडी रखना है तो मैंने चार इंच चौड़ाई यहाँ पर कपड़े की ली है और लंबाई आपको अपने बाजू के हिसाब से ही लेनी है, बाजू के बिल्कुल बराबर। ठीक है, आप इसकी कितनी भी ज़्यादा चौड़ाई बढ़ा सकते हो अपने हिसाब से, कम या ज़्यादा। तो इसकी जो चौड़ाई मैंने यहाँ पर रखी है चार इंच रखी है, एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, हाफ हाफ हमारा दोनों साइड सिलाई में जाएगा इसलिए, और तीन इंच की मैं इसे रेडी करूँगी। तब यहाँ पर सबसे पहले तो मैं इस पर किनारे की साइड में दोनों साइड यहाँ पर पाइपिंग लगाऊंगी। और क्योंकि इसमें वाइट कलर का डिज़ाइन है तो सिंपल वाइट कलर का कपड़ा भी मेरे पास नहीं था, तो जो सलवार का कपड़ा है इसका उसमें वाइट कलर है तो उसमें से मैं यहाँ पर ये किनारी इस तरीके से लगा दूँगी। ठीक है, आपके पास अगर सेम कलर का मैचिंग कपड़ा हो तो भी लगा सकते हो या फिर सलवार का कपड़ा भी आप यूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास यहाँ पर सलवार का कपड़ा है और यहाँ पर बीच बीच में वाइट कलर है तो वाइट कलर अलग से चमकेगा, अच्छे से दिखेगा, इसलिए मैं वाइट कलर यहाँ पर यूज़ करूँगी। तो ये हाफ हाफ इंच पर यहाँ पर मैं इस तरीके से मैंने निशान लगाया है यहाँ पर, ये जो एक्स्ट्रा मैंने लिया था। और कपड़े को मैं इस तरीके से फोल्ड करूँगी कि वाइट वाला हिस्सा ही हमारी किनारी में दिखे, जो पाइपिंग है वो हमारी वाइट कलर की दिखे। अगर आपके पास सेम कलर है, वाइट कलर है अलग से या कोई भी सिमिलर कलर है, आप वो वाला कपड़ा भी यूज़ कर सकते हो। तो एक पैर की सिलाई मैं यहाँ पर इस तरीके से लगा दूँगी और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उल्टा करके मैंने ये कपड़ा कट कर लिया है। अब यहाँ पर देखो आप, मैं इस तरीके से इसे फोल्ड करूँगी और हल्का सा नाखून से दबा करके बिल्कुल ये सेट हो जाएगा। ठीक है, और दूसरी साइड में मैं इसी तरीके से लगा लूँगी। आप बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन इस तरीके से क्रिएट कर सकते हो। सलवार का कपड़ा थोड़ा डिफरेंट हो तो भी बहुत अच्छा लगता है। सलवार का कपड़ा भी आप यूज़ कर सकते हो या सेम कलर भी आप यूज़ कर सकते हो। और इसमें आप गोटा पट्टी से भी डिज़ाइन बना सकते हो। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आप क्रिएट इसमें कर सकते हो, तो जो आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से करें। तो अब यहाँ पर ये मैंने बाजू ली है और बाजू के आगे की साइड हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा था, ये सिलाई के लिए हमें रखना होता है अंदर फोल्ड करने के लिए। तो अब ये जो मैंने डिज़ाइन यहाँ पर रेडी किया है ये इस तरीके से इसके ऊपर मैं रख दूँगी। पहले तो इसे आप नाखून से सेट कर ले, चाहे तो आप प्रेस से भी सेट कर सकते हो इसे, ठीक है, ताकि फिनिशिंग अच्छे से आए। जैसा भी आपको आसान लगे आप उस तरीके से कर सकते हो। आप इस पर हल्की सी प्रेस कर दोगे बिल्कुल ये सेट हो जाएगा, फिर आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। चाहे तो आप नाखून से भी इसे सेट कर सकते हो। तो जहाँ पर ये आधा आधा इंच की दूरी पर यहाँ पर मैं इसके ऊपर रख दूँगी इसे और फिर इसमें सिलाई लगा दूँगी। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से बाजू की लेंथ बढ़ा सकते हो, बाजू में डिज़ाइन लगा सकते हो। आपको जो भी इस तरह से डिज़ाइन बनाना हो आप इस तरीके से बना सकते हो। बहुत ही अच्छा लगता है और सिंपल सा है और बिल्कुल ही आसान है। तो अब इस साइड से भी मैं इसी तरीके से सिलाई कर दूँगी और बिल्कुल किनारे किनारे की साइड ही मैं इसमें सिलाई लगाऊँगी। और इसके बीच में भी आप कोई भी सुंदर से बटन लगा सकते हो या कोई भी डिज़ाइन आप इसमें बना सकते हो। मुझे सिंपल ही रखना है तो मैं इसी तरह से रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा डिज़ाइन बिल्कुल बन गया है। बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल पाँच मिनट के अंदर ही आप इस तरह से बना लोगे। और अगर आपको बाजू की लेंथ बढ़ानी है तो आप इस तरीके से बाजू की लेंथ भी बना सकते हो, ठीक है। और इसमें डिज़ाइन भी आप अपने हिसाब से क्रिएट कर सकते हो। बीच में आप कोई भी बटन सुंदर से लगा सकते हो या फिर जो भी आप इसमें डिज़ाइन बनाना चाहे, गोटा पट्टी से भी आप अच्छे अच्छे डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो ये तरीका है बहुत ही आसान सा और बस हमारी बाजू रेडी हो गई है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, और पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।